होँठ सुर्ख यकूत जिवें लाल चमकन ठोड़ी सेब वला एती सार विचों दंद चम्बे दिकली के हंस मुती हो दाने निकले हुसन अनार विचुँ ये कलाम है अजीम सुफी बज़र्ग सेद वारस अलिशा का जिनों ने महबत की लोग दास्तान हीर रांजा को अपने लफास से मुतियों में ऐसे प्रोया के लोग आज भी हीर वारस अलिशा को मगन होकर सुनते और गाते आ रहे हैं अंद चंबे दिकली के हंस मुती हो सेद वारस अलिशा ने हीर और रांजा की जिनकी के तमाम लमहात को मस्जद वारस शा के हुजरा में ही बैठ कर लिखा जो के आज भी किताबों में जिन्दा है वारस शा के नाम से मंसूब इस मस्जद को पंजाब का सिकाफ्ती विस्था करार दिया गया है लेकिन ये मस्जद हीर सेद वारस शा ये कदीमी मस्जद है उफाकी गवर्मेंट को लोकल गवर्मेंट को कि इस पर तुज़ दे और इसकी डिवैलमेंट पे और देगर मामलात को संबाले ताकर ये विस्था मफोज रहे तूटी दिवारों जबा खिस्था हाली की शकार मस्जद वारस शा पर अगर तवज़ ना दे गई तो पंजाबी विस्था जाया होने का खिद्शा है